हेलो एन वेलकम फ्रेंड्स टॉपर ब्रेंड्स में आप सबका स्वागत है आज हम लोग क्लास एट इंग्लिश का चैप्टर फाइब पढ़ेंगे दक टी के टल बहुत ही इंट्रेस्टिंग स्टोरी है ग्राफिक्स के जरीए यहाँ पर आपके बुक में दिया गया है और बुक का नाम है तलॉंग में न्यू इमेज़ इस नेक्स्ट और इस बुक का सारे चैप्टर साबको प्ले लिस्ट में मिल जाएगा आप चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजे फ्रेंड और प्ले लिस्ट में विजिट कीजिए सारे चैप्टर साबको मिल जाएगे जिनका मैंने कोशन अंसर का भी वीडियो दिया है देयर लिवड आ होली प्रिष्ट इन टेंपल ओफ मौरिंजी एक मौरिंजी नाम का टेंपल था जपान में जपान के कोट्सियू के प्रोविंस कोट्सियू के प्रांत एक जगा है जपान में जहां पर एक holy priest रहता था इस मंदिर में, मौरिंजी के मंदिर में holy priest मनें पवित्र पुजारी, जो पुजारी होता है, जो पुजा पाट करते हैं उनको priest कहा जाता है, बहुत समय पहले ऐसे एक पुजारी रहा करता था he was famous for three things, तीन चीज़ों के लिए वो जाना जाता था, his discipline and wisdom, his magic and his love to bargain वो बारगेन करना बहुत पसंद करता था, उसका magic famous था और उसका discipline, उसका अनुशाशन और wisdom wisdom का मतलब good knowledge, वो famous था ये तीन चीज़ now this priest loved a good ancient tea ceremony called cha no you, ये MCQ में पूछा गया है, ये question cha no you ध्यान रखना है one day he spotted an ancient ugly bronze medal tea kettle half forgotten in the corner of a shop, he rejoiced at the find उनको tea ceremony, पुराना tea ceremony बहुत पसंद था इस priest को, ठीक है, पुराना tea ceremony जैसे उसका नाम एक दिया वा cha no you, ठीक है, ऐसा ceremony हुआ करता था वहाँ जापान में, तो वो उसको पसंद था एक बार क्या हुआ कि उसने spot किया, उसने देखा कि एक पुराना बहुत ही खराब अगली दिखता हुआ bronze metal, bronze का एक tea kettle उसको दिखाई दिया, shop के corner में भूला बिश्रा हुआ, पड़ा हुआ है तो वो फिर भी उसे देख करके बहुत खुश हुआ, कि अरे kettle जो ये मिला है, वो शायद मेरे काम का होगा, मैं इस पर चाय बना सकता हूँ, ऐसा इसने सोचा है तो उसने दुकांदर से कहा कि शाम को ये मेरे लिए बहुत काम का चीज हो जाएगा, क्योंकि शाम को मैं अपना चाय बना सकता हूँ इससे इसलिए मैं तुम्हें थ्री रिन देता हूँ, रिन जो है वो जपान का उस्टाइम का कुछ करेंसी है, पैसा है, तो तीन रिन में वो kettle खरीदने के लिए उससे बात कर लिया, ठीक है वहाँ पे कुछ no wise थे, मतलब temple में तो बहुत सारे लोग होंगे, काम करने वाले, सेवा करने वाले, तो no wise का मतलब होता है, inexperienced person, जिसको experience कम है, जो नौ सीखिया है, नया नया आया है, जिसको ज़्यादा knowledge नहीं है, उसने kettle को बहुत ज़्यादा scrub कर दिया, घिस करके उसको चमका दिया, गोल्ड की तरह, तो the priest feeling smug, looked at his bargain this way and that, तो प्रिष्ट जो है, अपने आपको बहुत काबिल समझने लगा, कि मेरा जो बार्गेन था, मैंने जो ये kettle खरीदा है, बार्गेन करके, बहुत अच्छा किया मैंने, बहुत बुद्धिमानी का काम किया मैंने, at it for a long time, वो बहुत लंबे समय तक उसको देखता रहा, kettle को, oh, I am so sleepy, उसके बाद उसको नीन आने लगा, and as he said it, he fell on the table and slept, और वो जैसे ही बोला, वैसे ही पढ़ गया table पे सोने के लिए, just then, क्या होता है, just then, a magical thing happened, एक जादो ही चीज होता है वहाँ पे, the tea kettle moved where the spout once was, a hairy head appeared, with two bright eyes, then four paws came out, एक चमतकारी घटना होता है, यहाँ पे, कि वो जो kettle रखा हुआ था, और kettle में जो spout था, जिस side में जो, मतलब जिस side में निकलने का रहता है, पानी निकलने का ये tea निकलने का रहता है, pipe की तरह जो shape रहता है, जो रहता है, वहाँ पे उसका एक hairy head बन गया, एक सर बन गया, कोई जानवर का, ठीक है, with bright eyes, चमकता हुआ आँखों के साथ, यहाँ पे picture में दिखाया गया है, sorry, scroll down, scroll up हो गया, यह जो है, यहाँ पिक्चर में, यहाँ पे दिखाया गया, यहाँ पे जो, kettle का जो, यह pipe रहता है, ऐसे करके, जो pipe है, वो, hairy head में तब्दील हो गया, बदल गया, और फिर, bright eyes भी बन गया है, यहाँ पे, ठीक है, और देन, four paws came out, और चार pair जो है, उसका निकल आया, kettle का, a fine room, surely, बहुत अच्छा जगा मिला है, उसके, देन, कुछ, जो वहाँ पे disciple थे, जो, वहाँ पे लोग रहते थे, यह सारे लोग, जो है, यहाँ पिक्चर में दिखाया गया है, यह लोग, काफी डरने लगे, उस ची आक्छास की तरह समझने लगा, कोई मतलब हार्म पहुंचाने वाला, it is witchcraft, what else, किसी ने कहा कि, यह सायद काला जादू का यह चमतकार है, काला जादू होगा यहाँ पे, oh, and I touched it, heavens have mercy on me, किसी ने डर करके कहा, कि, अरे मैंने तो उसे टच कर दिया था, मुझे भगवानी चाहे अब, it must be hobgoblin, let's catch, यह जरूर ही कोई, जादूई, मायावी चीज होगा, चलो हम लोग इसको पकड़ते हैं, यह लोग सारे लोग आपस में बात किये, ठीक है, उसके बाद यह लोग इसके आगे पीछे घूमने लगे इसको पकड़ने के लिए, they tried very hard, but failed, hearing the commotion, the priest woke up वो लोग बहुत इसके पीछे भागे, इसको पकड़ने के लिए, जानवर को पकड़ने के लिए, पहले यह केटल था, फिर जानवर बन गया, जादूई से, और यह लोग, यह disciple लोग जो लोग वहाँ पे थे मंदिर में, वो लोग उसको पकड़ने के लिए बहुत दोड़ किया, the no wise ran away from there without a word, no wise जो लोग जो नौसिखिया लोग जो थे, यह लोग सब वहाँ से भाग निकले बिना कुछ बोले हुए, क्योंकि प्रिष्ट जाग गया, the same night, the priest filled the kettle with water to make his cup of tea, but as soon as he put the kettle on the fire, something strange happened, उसी रात को, जैसे ही प्रिष्ट ने, वो पंडित ने, वो पुजार जैसे ही उस, उस kettle में पानी डाल करके चाय बनाना चाहा, और जैसे ही उसको गरम किया, fire पे रखा, आग पे, कुछ अजूबा हो गया, क्या अजूबा हुआ, आग, the fire hell is on me, oh, it's the devil, the devil is on my home, तो जैसे ही उसको आग पे रखा, वो kettle जो है, वो इस जानवर में तबदील हो ग प्रिष्ट है, वो देख करके घवरा गया और चिलाया, अरे, यही तो है, devil, राक्छास, the devil is in my home, hearing the commotion, the novices came quickly, यह सब कुछ सुन करके, वो जो जितने भी novices, जो लोग थे वहाँ पे, जो नौसिखिया लोग थे, वो लोग दोड़ करके आगए, प्रिष्ट के पास, फिर इस ने क्या कहा, I tell you, it was badger, a badger, a badger kettle, and it speaks to, यह एक badger, badger है, badger एक जानवर का नाम है, एक badger है, और, यह badger kettle है, जो बोलता भी है, क्योंकि यहाँ पे इसने बोला, कि मुझे fire पर मत रखो, dear master, इसमें से एक आदमी बोला, dear master, it doesn't do good to tell lies, यह, यह, अच्छा नहीं करता है, जोट बोलने वालों के लिए, here it sits quietly, यहाँ पे चुपचा बैठा हुआ है, and so it was, it sat silent as a tea kettle, और tea kettle की तरह बन करके, यह चुपचा बैठा हुआ है, यहाँ पे, then the next day, the priest promptly sold the kettle to tinker for 20 copper coins, the tinker happy with his bargain, took the fine kettle back to his house, priest जो है, यह सब सारे घटना को देख करके, वो घबराया और घबरा करके, अगले ही सुबह, next day जो है, वो दुकांदर को ले जा करके, tinker को, tinker वो अदमी होता है, जो कबाड का समान खरिदता है, कबाड का समान रखता है अपने दुकान पे, और उसका मरमत करता है, उसको ठीक ठाक करके, फिर से वापस बेचता है, और कुछ पैसा कमाता है, तो tinker को ले जा करके, वो प्रिष्ट इस केटल को बेच दिया, कितने में बेच दिया, 20 copper coins में, ठीक है, tinker कहता है, what a fine piece you are, I will keep you next to me, so I can see you, the first thing in the morning, अरे क्या must piece मिला है मुझे, मैं तो इसे अपने bed पे, अपने सामने रखूँगा, नजर के सामने, सुबह उठते ही मैं इसे ही देखूँगा, उस केटल के बारे में बोल रहा है, at night, just as the tinker slept off, the tea kettle once came to life, the tinker at once woke up and looked about, and he couldn't believe his eyes, he saw a badger, और a badger tea kettle badger, अभी ये tinker रात को सो गया, और रात को इसका नींद खुला, और इसने ये देखा, और ये आश्चर ये चकित हो गया, कि अरे, ये केटल में तो जान आ गया वापस, ये केटल जो है, बैजर बन गया, एक जानवर में तबदिल हो गया, ये बैजर है, या फिर बैजर tea kettle है, एकदम आश्चर ये चकित हो गया, ये ऐसा बनते हुए देख लिया, डियर मैन, बैजर क्या कह रहा है, डियर मैन, I am not the devil or the product of some black magic, मैं कोई राक्छस नहीं हूँ, कोई खराब चीज नहीं हूँ, नाहीं कोई black magic का मैं बनाया हुआ कोई product हूँ, well, then what are you, ले पर तो फिर to all the fantastic stories that cattle told him about its journey all over the world, वो cattle अपना journey के बारे में पूरा रात उसको कहानी सुनाया तिंकर को, कि पूरा दुनिया वो जो cattle है वो कैसे घुमा, उसका सारा कहानी जो है वो तिंकर को रात भर में सुनाया, at the temple, they beat me and even put me on fire, I couldn't bear the pain, ये बैजर बोल रहा है, ये अनिमल बोल रहा है कि मंदिर में वो लोग मुझे मारे, मुझे सताये और वो लोग मुझे आग के उपर रख दिया और जो मैं दर्द बरतास नहीं कर पाया, तो तिंकर कहता है, you can live with me, I have nobody, तुम मेरे साथ रह सकते हो, मेरे साथ कोई नहीं है, and the two became fast friends, the cattle listed a number of things it would like if it were going to be तिंकर's roommate, और तिंक तिंकर और वो बहुत fast friend बन गे, बहुत अच्छे दोस्त बन गे, और cattle जो था, वो बहुत सारा आपना requirement का चीज जो है, वो list करके टिंकर को दिया, कि यह सा मुझे ला देना, I would like to chat now, and then I like to eat rice and beans and sweet things, don't forget, I really like sweet things, यह सब केटल बोल रहा है, वो जो beast है, वो जो जानवार है, वो बोल रहा है, टिंकर को मुझे, यह rice और beans चाहिए, मुझे sweet things बहुत पसंद है, तो टिंकर भी बोल रहा है कि anything else, और भी कुछ चाहिए, तो बोलो, I would be glad to know, मुझे खुशी होगी यह सब जान करके, well, yes, I have one more request, हाँ भाई, मुझे एक और request है, do you mind if I share your bed, क्या तुमको को कोई दिक्कत है, कि मैं तुमारे bed को share करूंगा, the night at times gets very cold, रात को बहुत थंडा बढ़ जाता है, तो इसलिए वो जानवर जो है, उससे यह भी request कर लिया, कि मैं तुमारे bed में ही सोंगा, मैं तुमारे bed को ही share करूंगा, यह दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे, one day during there tea time, एक दिन चाई के समय पे दोनों क्या बात कर रहे है, are you poor tinker, क्या तुम गरीब हो, वो यह जानवर पुछा इससे, why yes, हाँ मैं हूँ तो, well my name is Bumbuku Chagama, I am no ordinary cattle, I am the prince of badger kettles, अच्छा, तो तुम गरीब हो, मेरा नाम है Bumbuku Chagama, और मैं एक साधारन cattle नहीं हूँ, I am the prince of badger cattle, जितने भी badger cattle है, उनका मैं राजकुमार हूँ, यह badger बताया, oh I am at your service, फिर यह जो tinker है, इसने कहा, कि मैं तुमारे सेवा में हूँ, Dear friend, that would be a lot work for you, sorry, listen to me, carry me around like a trained circus animal, and I can help you make money, make some money, तुम मुझे एक trained circus का जो animal होता है, उसके तरह मुझे ले करके घुमो हर जगा, और मैं तुम्हें पैसा कमाने का help करूँगा, यह कहा, वो जो जानवर है, उसने tinker को कह रहा, कि मुझे उस animal की तरह ले करके चलता है, जैसे circus मा animal को ले करके चलता है, उसी तरह से इसको बोला, कि तुम मुझे circus का जानवर की तरह ले के घुमो, और पैसा कमाओ, dear friend, that would be a lot work for you, यह बहुत, फिर भी तुमको बहुत काम हो जाएगा, ऐसा करोगे तो, the tinker bought materials required for the show, and called it the bumbuku chagama, और वो एक tinker जो है, वो एक show organize करता है, जिसका नाम ही देता है, bumbuku chagama, उस show का नाम देता है, और वो लोग show को organize करता है, how the people flocked, everyone was curious to see, talking walking tea kettle, as he danced and sang on the stage, the kettle cracked jokes, and people laughed till their sides hurt, और लोग बहुत उसाहित थे, बहुत उन लोगों को मज़ा आता था, जब वो लोग देखते थे कि कोई एक kettle, tea kettle जो है, वो walking करता है, वो talking करता है, वो cattle जो है वो बैजर बन जाता है, animal बन जाता है, यह सब देखकर के लोग बहुत उसाहिद थे, बहुत खुश थे, और वो जो बैजर था, tea cattle, वो बहुत joke भी सुनाता था, लोगों को हसाता था, At the end of each show, the बैजर cattle bore down to the audience, he was the talk of the town, and very soon, they were minting money, और सारे शो का जो end होता था, उसके बाद, यह जो beast है, यह जो जानवर है, यह जो बैजर है, यह हाथ जोड करके public के सामने खड़ा होता था, और जुकता था, अपना सर जुकाता था, और पूरे शहर में इस बात का बहुत प्र जल गया यह बात पूरे शहर में, सब को यही बात करने लगे, he was the talk of the town, और बहुत जल्दी ही वो लोग पूरा पैसा बनाने लगे, बहुत पैसा कमाने लगे, they were minting money, minting मतलब क्या होता है, mint उस जगा को बोला जाता है, उस organization को बोला जाता है, जहाँ पैसे छपते हैं, जह यह जानवर मिल करके, they grew so famous that even the royalty wanted to see the bumbuku chagama, उसके बाद यह लोग इतना famous हो गए, कि वहाँ का जो राजा था, जो royal king था, royal family था, वो लोग भी bumbuku chagama को देखना चाहते थे, oh he is so charming, यह लोग तारीफ कर रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ का जो र आज घराना है, राजा लोग है, वो लोग भी आये हैं, अपने family को ले करके, bumbuku chagama को देखने के लिए, his sow went on many years, one day kettle came to speak to his friend, इनका sow बहुत सालों तक चला और kettle एक दिन आया बात करने के लिए, कि dear friend, the time has come near me to leave you, समय आ गया कि मैं अब तुमको छोड़कर जाऊं, तो tinker कह करता है, don't say that dear bumbuku, we can always live together now that we are rich, अब तो हम लोग अमीर भी हो गया है, अब हम लोग साथ में ही रह सकते हैं, यार, मज जाओ ऐसा करके, tinker उदास हो गया, the kettle said he was finished with his time, and that he could not, he could no longer be bumbuku, tinker को kettle बोल रहा है, kettle बोल रहा है कि अब मेरा समय खतम हो गया है भाई, अब मैं bumbuku बन कर नहीं रह सकता, the short stopper, but only an ordinary kettle, आब मैं सिर्फ एक ordinary kettle बन पाऊंगा, the badger had only one request from his tinker friend, और badger जो था, जानवर जो था, उसका एक request था, I would like to be given to the morinji temple as a sacred treasure, मैं चाहता हो कि तुम मुझे उस morinji temple को मुझे दान दे दो, मुझे वहाँ पे दे दो, as a sacred treasure, पवित्र दान की तरह, पवित्र प्रपर्टी की तरह, तुम मुझे वहाँ पे, मंदिर में दे दो, and just like that, bad badger, badger became a kettle, and never spoke a word again, और वो जो badger था, वो जानवर था, वो kettle बन गया, और एक शब्द भी फिर कभी बोला नहीं, शान्त हो गया, खतम हो गया वो, वो badger, क्योंकि उसका समय पूरा हो गया था, the tinker did as his friend wished, he gave him to the temple along with half of his wealth, tinker ने वही किया, जो उसके दोस्त ने कहा था, और अपना दोस्ती निवाया इसने, उसने उसका आधा पैसा भी दे दिया, और उसको kettle को, उस मंदिर के प्रिष्ट जो थे, उस प्रिष्ट को दे दिया, hand over कर दिया, क्योंकि tinker, tinker को, वो request किया था, kettle जो है, वो request किया था, वो बैजर जो है वो रिक्वेस्ट किया था कि मेरा समय पूरा हो गया भाई आप मुझे अब मैं बुम्बु को नहीं बन सकता और मुझे अब मंदिर में बेज़ दो मैं वहाँ पे रहूंगा sacred treasure बन करके treasury बन करके it is said that the kettle was worshipped as a saint for many years ऐसा माना जाता है कि वो kettle जो है वो सालो साल तक पूजा गया वहाँ पे उस मंदिर में इसके कहानी जान करके comic by Priyankar Gupta यह chapter end होता है friend कैसा लगा आपको chapter यह आप comment करके बताएं इसका question answer वीडियो भी जल्दी मैं बना दूँगा आप लोगों के लिए चैनल को subscribe जरूर कीज़े और वीडियो को friends like जरूर कीज़े वीडियो से आपको जरा भी benefit मिला होगा थोड़ा भी help मिला होगा तो एक like कीज़े और मुझे motivate कीज़े ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसा ही वीडियो और मेहनत करता रहूँ thank you and have a nice day